यथा सर्वे प्रभिद्यन्ते हृदयस्येह ग्रंथयः अथ मर्त्यो अमृतो भवति एतावध्यनुशासनम। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो मंत्र है ये कठोपनिषद के दूसरे अध्याय की तीसरी वल्ली का पंद्रहवां मंत्र है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो मंत्र है वो कहता है, यथा सर्वे प्रभिद्यन्ते, अर्थात जैसे सभी का भेदन कर देता है, हृदयस्य यह ग्रंथयः, अर्थात हृदय की यहाँ ग्रंथियों का, अथ मर्त्यो अमृतो भवति, अर्थात तब मृत अमृत हो जाता है, एतावध्यनुशासनम, अर्थात इस ही प्रकार से अनुशासन है। तो यहाँ पर यम Nachiketa से कहते हैं कि जैसे ही कोई उसके हृदय में स्थित सभी ग्रंथियों का भेदन कर देता है, तब वह मृत से अमृत हो जाता है और इसी प्रकार से अनुशासन है। तो यहाँ पे अनुशासन जो है उसका जो अर्थ है वह मूलतः शिक्षा से संबंधित है। जैसे यदि आप तैत्तिरीय उपनिषद देखेंगे तो उसकी जो सबसे पहली वल्ली है वह शिक्षा अनुशासन से संबंधित है। तो शिक्षा से ही यहाँ पर इसका अर्थ है, अर्थात जो साधन हम करते हैं, जो साधना हम कर रहे हैं जीवन में कुछ भी प्राप्त करने के लिए जो साधना कर रहे हैं हम, वह साधना ही वास्तव में अनुशासन है। और यहाँ पे कहा जा रहा है कि अपने हृदय में उपस्थित इन सभी ग्रंथियों का भेदन कर देना ही वास्तव में साधन है या वह ही अनुशासन है। अनुशासन जो है उसको डिसिप्लिन भी बोला जाता है। तो डिसिप्लिन से भी यहाँ पे अर्थ यही है कि जीवन में जो हम अपने कार्यों को करते हैं उन कार्यों को हम सतर्क होकर के या जिसके लिए करते हैं या निश्चय करके जब करते हैं और उसको एक लगातार हम जब करते हैं तो वह लगातार करने में भी वास्तव में यह ही बात है। तो ये ही वास्तव में अनुशासन है कि हम अपने हृदय में उपस्थित ग्रंथियों का भेदन करते हैं। अब हृदय में उपस्थित ग्रंथियों का भेदन से यहाँ पे क्या अर्थ है, तो आप देखिए कि जब हम अपना जीवन जीते हैं और यदि हमारे साथ में कुछ ऐसा घटित हो जाता है जो कि हम नहीं चाहते हैं, तो हम कहते हैं कि उसके हृदय में एक गांठ पड़ गई या उसके मन में एक गांठ पड़ गई। जैसे मान लीजिए कि आप ने कुछ भोजन किया, मान लीजिए आपने जो है कुछ चटपटा खा लिया। अब चटपटा खाने से जो है आपको मान लीजिए कि कुछ हो गया, आप आपके शरीर में आपको कुछ कष्ट हो गया, तो क्योंकि आपके शरीर में उसको खाने से कष्ट हुआ, इस कारण से आगे चल के जो है आप उस भोजन को करने में संकोच करेंगे, आपके मन में एक संशय होगा कि यार मुझे ये खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए। तो ये जो संशय है यह वास्तव में गांठ पड़ना ही है और ये जो गांठ है इसी को ग्रंथि कहा जाता है। तो हमारे मन में जो है संशय जब उत्पन्न हो जाते हैं तो वह वास्तव में ग्रंथियां हैं या वह गांठ हैं जो कि हमारे हृदय में उत्पन्न हो गई हैं कि ऐसा है या वैसा है, मुझे ये करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये ठीक है कि नहीं ठीक है, इस प्रकार की जो भावना होती है। या जो हमारे मन में पूर्वाग्रह भी होते हैं ना, कि मान लीजिए हमने जीवन में कुछ अनुभव किया, उससे कुछ हो गया, तो हम यही सोचते हैं कि ऐसे ही होता है। मान लीजिए कि किसी व्यक्ति ने जो है आपको डांट लगा दी, तो आपको मन में एक गांठ पड़ जाएगी कि ये जो व्यक्ति है ये इसी प्रकार से डांट लगाता है। या मान लीजिए किसी व्यक्ति ने आपको कुछ अच्छा भोजन खाने को दिया, तो आपके मन में एक गांठ पड़ जाएगी कि ये जो व्यक्ति है मुझे ऐसे ही देता है। तो ये जो है ये सब वास्तव में मन में हमारी ग्रंथियां हैं। इन ग्रंथियों के द्वारा ही जो है हमारे पूर्वाग्रह उत्पन्न होते हैं, हमारी धारणाएं उत्पन्न होती हैं और फिर हम जीवन में उसी के अनुसार जीवन जीते हैं। वह ही हमारे स्वभाव को फिर निर्धारित कर देता है। तो कोई व्यक्ति यदि बहुत क्रोध करने वाला यदि है तो उसके मन में जो है क्रोध को लेकर के कोई गांठ पड़ी हुई है कि वो जो है रुष्ट है किसी बात को लेकर के, और वह ही जो उसके अंदर जो वह रुष्टपना है उसी के कारण उसका जो क्रोध है वो बाहर निकल के आता है। या किसी के मन में यदि कोई संशय है तो उस संशय को लेकर के जो है वह व्यक्ति ऊटपटांग कार्य कई बार कर देता है जो कि ठीक नहीं है। मान लीजिए कि आपको जो है किसी पर विश्वास नहीं है कि ये व्यक्ति इस काम को ठीक से कर सकता है कि नहीं कर सकता है, तो आपके मन में एक गांठ बनी हुई है, उसको लेकर के आपके हृदय में एक गांठ है, तो वो जो गांठ है उसी के द्वारा फिर आपकी क्रिया हो जाएगी। कई बार आप उसके साथ में अनुचित व्यवहार भी कर लेंगे। तो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ जब अनुचित व्यवहार करता है तो वो इसी कारण से करता है, क्योंकि उसमें उसके मन में एक ग्रंथि है जो बनी हुई है, उसके हृदय में एक ग्रंथि है जो कि उसको उस प्रकार से कार्य करवा रही है। और इन सभी ग्रंथियों का जो मूल है वह वास्तव में यह ही है कि हमारे मन में संशय है। हम स्वयं को जानते नहीं कि हम वास्तव में कौन हैं, हमारा ईश्वर पर विश्वास नहीं, इस कारण से जो हमारे मन में ग्रंथियां हैं, ये हमारे हृदय में ग्रंथियां बनी हुई हैं, ये गांठ पड़ी हुई है हमारे भीतर। हमको जो है विश्वास नहीं कि सब कुछ ठीक से होएगा कि नहीं होगा। हमें इस बात पे विश्वास नहीं कि यहाँ पे सब कुछ कल्याणकारी हो रहा है, ईश्वर यहाँ पे है और वो सब कुछ कल्याणकारी कर रहे हैं, इस बात पर हमें विश्वास नहीं है। ये एक गांठ हमारे मन में पड़ी हुई है, या हमारे मन में एक गांठ पड़ी हुई है कि हम हमारा शरीर हैं, हम हमारी हम जो है हमारा शरीर है और इस शरीर में जो है उसका अभिमान है। ये सब जो है ये सब हमारे हृदय में ग्रंथियां हैं। इन ग्रंथियों का भेदन हमें करना है, अपने अपने साधना द्वारा इन ग्रंथियों का भेदन करना है, अर्थात हमें इन सब ग्रंथियों को नष्ट करना है, इन सभी पूर्वाग्रहों को, इन सभी धारणाओं को हमें नष्ट करना है। जब हम इन सबको नष्ट कर देते हैं तो हमारे सभी संशय नष्ट हो जाते हैं और हमारा ईश्वर पर विश्वास हो जाता है। हमें इस बात का बोध हो जाता है कि हम वास्तव में कौन है, हमारा स्वभाव क्या है, हम कौन है वास्तव में, हम कोई शरीर नहीं है, हम अमृत हैं, ईश्वर हैं, ईश्वर सभी चीज़ें यहाँ पे ठीक से कर रहे हैं, वहाँ पे सब कुछ कल्याणकारी वह कर रहे हैं। इस बात का विश्वास हमें हो जाता है। जब हमें इस बात का विश्वास हो जाता है तो मन में एक शांति उत्पन्न होती है कि हाँ, जो होगा अच्छा होगा, कुछ भी ऐसा गलत नहीं होगा। जैसे मान लीजिए आपने बचपन में जो है बहुत अधिक कुछ कर लिया, उस कारण से जो है आपको कुछ कष्ट हो गया, तो अब आपके मन में उसके प्रति एक भय उत्पन्न हो जाता है। इसी को फोबिया कहते हैं कि किसी को किसी से फोबिया, किसी को किसी से फोबिया है। तो ये बहुत लंबे समय से जो है हमारे भीतर से ये बनी आ रही हैं, कई जन्मों से, कई जन्मों से हमारे साथ में ये जो है इस प्रकार की हमारे अनुभव रहे हैं, उन अनुभव के कारण ऐसी गांठें हमारे मन में पड़ी हुई हैं। उन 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 गांठों को जो है हमें सुलझाना है। जब उनको सुलझा लेंगे तो हमारा जो मन है वह शांत हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है हम उसी विषय में कह रहे हैं कि जो इन सभी ग्रंथियों का भेदन कर देता है, जो इन पूर्वाग्रहों से ऊपर उठ जाता है, जो अपने इन सभी कल्पित जो विचारधाराएं हैं, जो संशय मन में है, उन सबसे ऊपर उठ जाता है, तब वो अपने स्वरूप में स्थित होता है और वह मृत से अमृत हो जाता है। और हमारे जीवन में हमारे लिए जो साधना है वह इसी को प्राप्त करने की साधना है। तो वो संदेश था यहाँ पर इस मंत्र में। आशा करता हूँ कि मैंने इस मंत्र को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते।